नमस्ते बच्चा लोग, वेलकम बैक टू आपका अपना चैनल SHAPERS EDUCATION. मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर CA Mohit Taparia. हमने अभी अभी दो वीडियोस डाले हैं Accounts के फर्स्ट चैप्टर को हमने स्टार्ट किया है, वेकेशंस खत्म हो गए हैं, फुल फ्लेज हम वापस से मेहनत पे लग गए हैं। पहले दो वीडियो में हमने partnership के Introduction के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ कैपिटल अकाउंट के बारे में कि कैपिटल अकाउंट क्या होता है, उसको किस तरीके से बनाया जाता है, बाकी सारी डिटेल्स। साथ ही में जो बच्चे हमारे पास लाइव पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। जिन किसी को भी हमारी लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है, हमने अभी अभी लाइव क्लासेस चालू करी है। साथ ही में हम आपके साथ रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी शेयर करते हैं। तो जिन किसी को भी हमारी लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है, जल्दी से जल्दी shapers underscore education Instagram handle है हमारा, वहाँ जाके हमें डीएम करिए या आप चाहे तो हमारे मोबाइल नंबर्स पे हमें कॉल कर सकते हैं। साथ ही में आप लोगों ने हमारे नोट्स को बहुत प्यार दिया, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और भी अगर किसी को नोट्स खरीदने हैं तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ओसी और इकोनॉमिक्स के सारे के सारे नोट्स अवेलेबल है हमारी वेबसाइट पे। हमारी वेबसाइट है www.shaperseducation.com पे। तो चलिए आज आगे बढ़ेंगे आज के कार्यक्रम के साथ। आज मैं आपको बताने वाला हूं partnership अकाउंट बनाने के दो मेथड्स, तो जरूर से ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मजा आएगी आपको। चलो, तो इतना समझ में आ गया। अब हमारा अगला टॉपिक है जो वापस से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो हमें आज दूसरा अकाउंट बनाना सीखना है, जिसका नाम है कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट बनाने के दो मेथड्स होते हैं, अच्छे से ध्यान देना, इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। कैपिटल अकाउंट बनाने के दो मेथड्स होते हैं। पहला होता है फिक्स्ड कैपिटल मेथड और दूसरा होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। पहला क्या हो गया? फिक्स्ड कैपिटल मेथड। दूसरा क्या हो गया? Fluctuating capital method. Under fixed capital method दो अकाउंट बनते हैं, two accounts are prepared. First is capital account and second is current account. पहला बनता है कैपिटल और दूसरा बनता है करंट। सुनना ध्यान से, कैपिटल अकाउंट में सिर्फ चार एंट्री आती है, only four entries are recorded in capital account. कौन सी कौन सी? सबसे पहले आएगी ओपनिंग कैपिटल, दूसरी आएगी क्लोजिंग कैपिटल, फिर आता है एडिशनल कैपिटल और आखिरी आता है विड्रॉवल ऑफ कैपिटल। समझ रहे हैं? तो सिर्फ और सिर्फ चार एंट्री आती है कैपिटल अकाउंट के अंदर, opening capital, closing capital, additional capital, withdrawal of capital. मतलब पार्टनर को जब भी कुछ देना होता है हम क्रेडिट करते हैं, पार्टनर से जब भी कुछ लेना होता है हम डेबिट करते हैं।
तो जब पार्टनर फर्म में कुछ ला रहा है तो उसके अकाउंट में प्लस करना है तो क्रेडिट, पार्टनर लेके जा रहा है तो फर्म में से माइनस करना है मतलब डेबिट। तो कैपिटल अकाउंट में सिर्फ चार एंट्री होती है, उसके बाद की सारी फुद्दू एंट्री करंट अकाउंट में आती है। फॉर एग्जाम्पल वापस से यहाँ भी डेबिट, यहाँ भी क्रेडिट। सबसे पहले तो ओपनिंग बैलेंस आ जाएगा। अब पार्टनर को जो जो मिल रहा है वो सब क्रेडिट होगा। जैसे कि पार्टनर को सैलरी मिली क्रेडिट, पार्टनर को कमीशन मिला क्रेडिट, पार्टनर को डिविजिबल प्रॉफिट मिला क्रेडिट, पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिला क्रेडिट। जो जो पार्टनर से ले रहे हैं वो सब डेबिट होगा। जैसे कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स ले रहे हैं पार्टनर से डेबिट, ड्राइंग्स पार्टनर अकाउंट में से माइनस होता है debit, divisible loss partner account में से माइनस होता है डेबिट। तो इसमें सिर्फ दो एंट्री आती है, बाकी सारी फुद्दू एंट्री करंट अकाउंट के अंदर आती है। जब पार्टनर को देना होगा तब हम करेंगे क्रेडिट, पार्टनर से लेना होगा तब हम करेंगे डेबिट। तो सिंपल याद रखो, देना है तो क्रेडिट, लेना है तो डेबिट, देना है तो क्रेडिट, लेना है तो डेबिट, याद रहेगा। तो ये हो गया पहला मेथड। इस मेथड को कहा जाता है फिक्स्ड कैपिटल मेथड, जिसमें दो अकाउंट बनते हैं, पहला बनता है कैपिटल, दूसरा बनता है करंट। ये मेथड कहता है कि कुछ कैपिटल बिजनेस में फिक्स्ड रहना चाहिए, मतलब उस कैपिटल को हम छेड़ेंगे ही नहीं, उस कैपिटल को एकदम फिक्स्ड रखेंगे, बाकी छोटे मोटे ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट में करते रहो। तो इसलिए दो अकाउंट यहाँ पे बनाए जाते हैं। फ्लक्चुएटिंग मेथड कहते हैं इतनी मगजमारी मत करो यार, इतनी मगजमारी मत करो, एक सिंपल अकाउंट बना लो जिसका नाम दे दो कैपिटल अकाउंट। अब कोई भी एंट्री क्यों ना हो, सब इसमें ही लिखो, ये वाले भी इसमें ही लिखो, ये वाले भी इसमें ही लिखो, मगजमारी ही खत्म। तो ये होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। फिक्स की तरह ये दो दो अकाउंट नहीं बनवाता, ये बोलता है अगर एडिशनल कैपिटल है तो भी यहीं लिख, ये बोलता है सैलरी है तो भी यहीं लिख, ये कहता है विड्रॉल ऑफ कैपिटल है तो भी यहीं लिख, ये कहता है ड्रॉइंग्स है तो भी यहीं लिख। अब मेरे मन में एक सवाल आ रहा है कि what is the difference between withdrawal of capital and drawings, कोई बताएगा भैया दोनों में फर्क क्या है विड्रॉवल ऑफ कैपिटल और ड्राइंग्स में? मैंने विड्रॉवल ऑफ कैपिटल लिखा है कैपिटल अकाउंट में और मैंने ड्राइंग्स लिखा है करंट अकाउंट में। दिख रहा है? दिख रहा है राजा? तो चल बता क्या फर्क है दोनों में। What's the difference between withdrawal of capital and drawings?
Withdrawal of capital में वो पैसे लेके जा रहा है और ड्राइंग्स में वो कुछ भी कंपनी का एसेट वगैरह कुछ लेके जा रहा है।
नहीं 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 नहीं, मैं बताता हूँ। Withdrawal of capital permanent nature का होता है और विड्रॉवल ऑफ कैपिटल कैपिटल में से पैसा निकाला जाता है, जबकि ड्राइंग्स टेम्पररी नेचर का होता है।
और ड्रॉइंग्स हमेशा प्रॉफिट में से किया जाता है। Withdrawal of capital permanent nature का होता है, मतलब फर्म में बहुत टाइम से पैसा पड़ा है, कुछ काम नहीं रहा, चलो ले जाओ घर ले जाओ खत्म करो। और विड्रॉल ऑफ कैपिटल हमेशा कैपिटल में से होता है, जबकि ड्राइंग्स हर साल बिजनेस पैसा कमाता है, उस कमाए हुए पैसों में से बिजनेसमैन घर लेके जाता है। तो ड्राइंग्स एक तरीके से रिकरिंग होता है, मतलब ये बार-बार होता है, जबकि withdrawal of capital non recurring होता है, ये कई सालों में एक बार होता है। तो इसलिए withdrawal of capital capital account में आता है because it's a permanent in nature. Drawings current account में आता है क्योंकि ये टेम्पररी है, हर महीने लोग विड्रॉ करते हैं। भैया जो लोग धंधा चलाते हैं, दुकानें चलाते हैं, उनको हर महीने घर खर्चा चाहिए, तो वो दुकान से हर महीना बीस हजार पचास हजार विड्रॉ करते हैं, दैट इज ड्राइंग्स। बट कभी कभार क्या हो गया, आजकल बिजनेस में मजा ही नहीं रहा, बहुत टाइम से पैसा फंसा हुआ, छोड़ने पैसा निकाल के घर लेके जाते, नहीं करना धंधा, that is withdrawal of capital. आपको एग्जाम में स्पेसिफिकली बोलेंगे, अगर आपको बोला जाएगा विड्रॉल ऑफ कैपिटल तो भैया कैपिटल अकाउंट में लिखना, और आपको बोला जाएगा ड्राइंग्स तो भैया करंट अकाउंट में लिखना। स्पेसिफिकली वर्ड्स यही यूज करेंगे, वो कोई भी उन्नीस बीस करने वाले नहीं है, याद रहेगा। चलिए पेज नंबर कौन सा है जिसपे ये अकाउंट बनाए हुए, चेक करो, देखो कौन सा पेज नंबर है, पीछे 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 होगा, पीछे होगा, पीछे होगा, आठ के बाद वाला या आठ के पहले होगा, पीएनएल अप्रो के पहले भी हो सकता है, एक बार चेक करो। हाँ ये रहा page number four, page number four five six पे आपको दे रखा है कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट का फॉर्मेट, और सिक्स के अंदर दे रखा है फ्लक्चुएटिंग का फॉर्मेट। चलिए एक बार पूरा फॉर्मेट कॉपी करेंगे सब लोग, कम ऑन फटाफट, ये हमारा आज का आखिरी टॉपिक रहेगा, चलेंगे सब लोग फटाफट।